Good afternoon guys, I am Sumit Saurabh, former Bank of Baroda employees. तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी लोग के पास देना चाहूँगा कि यूपीएससी के एग्जाम जो प्रीलिम्स 2021 के होने वाले थे 27 जून को, तो ये 27 जून को अब ये एग्जाम पोस्टपोन्ड कर दिया गया है। हालांकि बहुत सारे स्टूडेंट की भी चाहती, कैंडिडेट की भी चाहती, जो लोग ने भी यूपीएससी के फॉर्म को फिलअप किया था कि अभी हमारे देश के अंदर में कोविड की जो सेकेंड वेव जो हमारे देश के अंदर में आई है, तो यहाँ को देखते हुए बहुत सारे स्टूडेंट की मांग थी। हालांकि यूपीएससी ने भी अभी से थोड़ी देर पहले एक इन्फॉर्मेशन जारी किया है जो कि प्रीलिम्स 2021 जो 27 जून को होने वाले थे, अब ये 27 जून को एग्जाम नहीं होगा। अब इसकी नई तारीख जो है यूपीएससी ने जो बताया है वो टेंथ अक्टूबर है। तो बहुत सारे स्टूडेंट इसका इंतजार भी कर रहे थे इस चीजों को लेकर के। तो अब यहाँ पर वो 27 जून को अपना ना देखे, अपना फोकस करे अब टेंथ अक्टूबर को लेकर के, और प्रिपरेशन जिस तरह से आप सभी लोग कर रहे थे उस तरह से प्रिपरेशन को हमेशा की तरह जारी रखे यहाँ पर फ्रेंड्स, क्योंकि एग्जाम जो है यूपीएससी बहुत ही रेयर एंड रेयर चांसेस में एग्जाम को पोस्टपोन्ड करता है। रहा बात, पिछले साल भी आपने देखा था बहुत सारे एग्जाम कैंसिल हुई थी, पोस्टपोन्ड हुए थे, पर यूपीएससी ने पोस्टपोन्ड नहीं किया था, निरस्त नहीं किया था यहाँ पर। तो अब इसकी टेंथ अक्टूबर जो नई तारीख है, आप सभी लोग इसको ध्यान में रखेंगे। रहा बात कोविड जो हमारे देश के अंदर में जो इसकी सेकेंड वेव आप सभी लोग जान जानते भी होंगे, सेकेंड वेव जो आई है वो काफी ज्यादा खतरनाक है। तो बहुत ही रेयर एंड रेयर चांसेस में ही घर से निकलने का काम करेंगे। यदि जरूरत ना हो तो बिल्कुल भी घर से नहीं निकलेंगे। आप घर पे बैठ करके अपने पढ़ाई करें, ऑनलाइन स्टडी करें, सेल्फ स्टडी करें, जिससे कि आप अपने डे टू डे अपने लाइफ में इंप्रूव करते हुए नजर आएंगे। तो वैसे स्टूडेंट जो लोग भी एग्जाम को लेकर के इंतजार कर रहे थे, तो इंतजार बिल्कुल भी नहीं करें, चाहे वो यूपीएससी के कैंडिडेट्स हो, चाहे वो एसबीआई के कैंडिडेट हो। देखो फ्रेंड्स, मेरा यही सजेशन है, जिस तरह से मैं आपको एक राइट इन्फॉर्मेशन हमेशा देता हूँ, आप सभी लोग के लिए हमेशा दिन और रात में मेहनत भी करता हूँ कि आप अपने गोल को जरूर है कि अचीव करें। ये कोविड कोई नहीं जानता था हमारे देश के अंदर में इस तरह का होगा, लेकिन अब जो आ चुका है तो इससे हम लोग को लड़ना है और जीतना भी है। तो आप लोग घर पे बैठ करके अपने प्रिपरेशन को डे टू डे इम्प्रूव करें, यही मैं सजेशन कर, सजेस्ट करूंगा आप सभी लोगों को। रहा बात, एक बार फिर से मैं बता दूं कि यूपीएससी की जो प्रीलिम्स 2021 है, ये अब एग्जाम जो है टेंथ अक्टूबर 2021 को होना है। तो हर एक लोग अपने इस डेट को जरूर के ध्यान में रखेंगे। और जो कि हम हम भी आपको जो इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं ये अभी से लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है, जो कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के आप साइट पर जाकर के जब आप सर्च करेंगे तो वहीं से आपको ये इन्फॉर्मेशन भी मिलेगा। तो जो लोग भी सेशन को जरूर देख रहे हैं, यदि आपको अच्छा लगा हो तो जरूर है कि फ्रेंड्स लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे, क्योंकि यहाँ पे डेली क्लासेस के साथ साथ आपको डेली अपडेटेड न्यूज भी यहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है, जो जो कि आपको उसके लिए भी फायदा यहाँ पर मिलेगा। तो thank you for everyone, signing off, bye bye and take care.